दाल के साथ आपने अक्सर बहुत खाए होंगे चावल, दाल हो, छोले हो या राजमा हो, लेकिन आज मैं आपको बताती हूँ आज हम क्या खाते हैं माँ छोले की दाल के साथ। और ये ठंड में हम ज़रूर खाते हैं। तो ये मैं दाल को तड़का लगा रही हूँ, उसमें डाली है साबुत लाल मिर्च, हरी मिर्च और एक प्याज, लहसुन। अब मैं डाल रही हूँ साबुत सूखा हरा धनिया, ये पिसा हुआ, और लाल मिर्च, नमक, हल्दी। हल्दी नमक मैंने पहले डाल दिया था उबलते हुए, और डाला है मैंने सब्जी मसाला और ये कस्तूरी मेथी और थोड़ा सा पानी डाल के मैं इस मसाले को अच्छे से भून रही हूँ। और मसाला मेरा भुन गया तो मैंने उबली दाल इसमें डाल दी है। उबली दाल के अंदर मैंने डाला था मोटी इलायची और हल्दी और नमक। और अब मैं बना रही हूँ makki ki roti. तो makki ki roti kaise बनाते हैं, ये बनानी बहुत ही मुश्किल लगती है लोगों को, लेकिन सही बताएं तो इसे बनाना बहुत ही ईजी है। बस आपके की आटे की लड़ अच्छी होनी चाहिए और आपका आटा अच्छे से पिसा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा बारीक ना ही ज़्यादा मोटा। तो ये मेरे को भी बहुत मुश्किल होती थी बनाने में, लेकिन मैंने अपनी ससुराल में आके बनाना सीखा है। मैं तो ये खाती भी नहीं थी, खाना भी मैंने ससुराल में ही सीखा है। तो ये है गर्म पानी से ये आटा गूंदे, बहुत ही टेस्टी लगती है roti के साथ खाने में। आटे को थोड़ा थोड़ा पानी डालें और ऐसे अच्छे से मंद लें। आप उतना ही आटा लें जितने आपको आटे की roti बनानी हो, और बाकी आटा आप बीच में ना, मतलब एक साथ गीला ना करें। अभी आटे की मैं अच्छे से गोली बना लूँगी। गोला बना के पेड़ा जिसे बोलते हैं। अब इसको हम हाथ में लेके इसको हल्का सा पानी लेके हम ऐसे अंगूठे से और हाथों की हथेली से दबा के थोड़ा सा roti को बड़ा कर लेंगे। ये बनानी बहुत ही इजी है। अब इसको थोड़ा सा पानी और लगा के ये देखिए मैं आपको दोबारा बता देती हूँ। आपने ऐसे ये हथेली के हिस्से से आपको दबाना है ऐसे, और आपको जितना भी आगे मान लो साइडों से कट पड़ जाता है तो उससे साथ साथ जोड़ते जाएं। तो गरम तवा है मेरा ये। अब इस पर हमने डाल दिया है roti और देखिए कितनी गोल गोल परफेक्ट बनी है। ये मैंने अपनी सासू माँ से सीखी थी। अब roti की सेक ना कम रखें ना ज़्यादा रखें। अभी roti हमारी सिक रही है। इसको चाहे तो आप तवे पे सेक लें, लेकिन मैं इसे हिमाचल में तो हम सेकते तो बहुत फूली फूली बनती है, लेकिन यहाँ तो अब चूल्हा तो है नहीं, तो इसलिए हमें गैस पे सेकनी पड़ती है, मजबूरी है। ये देखिए हमारी बातों बात में हो गई थाली तैयार। तो ये हमारी दाल और देसी घी का तड़का और ये roti, roti के साथ है हमारी ठंडी ठंडी लस्सी और एक हरी मिर्च। इसका स्वाद सच में बहुत मज़ा आता है। Roti को चूर के खाएं, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई।